नमस्कार, मैं हूं आपके साथ प्रेरणा मिश्रा। BansalNews की खास पेशकश में आपका स्वागत है। जैसा कि आप जानते हैं कि आयुष्मान में हर बार स्वास्थ्य संबंधी समस्याओं पर खास जानकारी दी जाती है, तो इसी कड़ी में आज हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं डॉक्टर पंकज सिंह, जो बंसल हॉस्पिटल में कंसल्टेंट न्यूरोफिजिशियन हैं। डॉक्टर पंकज, आपका बहुत स्वागत है BansalNews में।
Thank you, thank you Prerna, thank you very much.
बिल्कुल, तो आज हम बात करने वाले हैं ब्रेन स्ट्रोक के बारे में और उसके उपचार के बारे में डॉक्टर हमें बताएंगे। अगर आपकी भी इससे जुड़ी कोई समस्या है तो हमारे नंबर लगातार आपकी टीवी स्क्रीन पर फ्लैश हो रहे हैं, आप सवाल कर सकते हैं और डायरेक्ट बात कर सकते हैं डॉक्टर पंकज से। तो आइए रुक करते हैं डॉक्टर की ओर। डॉक्टर पंकज, सबसे पहले सवाल जो मेरा है वो ये है कि ब्रेन स्ट्रोक को कैसे पहचाना जाता है?
हाँ प्रेरणा, ब्रेन स्ट्रोक एक बीमारी है जिसमें हमारे दिमाग की ब्लड वेसल्स या रक्त वाहिकाएँ, इनके साथ सडनली कोई प्रॉब्लम हो जाती है, जिसमें यूजुअली ये रक्त वाहिकाओं का सडनली रुक जाना या फिर इन रक्त वाहिकाओं का सडनली फट जाना, जिससे कि दिमाग में ब्लीडिंग हो जाती है। तो इस तरीके से ब्रेन स्ट्रोक होता है। इसके लक्षण हैं, इसको पहचानने के तरीके। आजकल एक सिनोनिम चला हुआ है या एक्रोनिम चला हुआ है जिसको हम बी फास्ट से जानते हैं। बी मतलब ये सारे लक्षण अचानक होने चाहिए, तो बी मतलब बैलेंस। अगर आपको सडनली चलने में बैलेंस के प्रॉब्लम होने लग गई, बी फास्ट में बी के बाद ई, ई मतलब अगर आपको आईज़ में प्रॉब्लम होने लग गई, सडनली आपको दिखने में प्रॉब्लम होने लग गया, आपको विजन में प्रॉब्लम होने लग गया।
जी
एफ मतलब फेस, अगर आपका सडनली फेस तिरछा हो गया या आपको बोलने में लड़खड़ाहट होने लग गई है। ए मतलब आर्म, आर्म की कमज़ोरी या आर्म में, आर्म मतलब हाथ, हाथ की कमज़ोरी या हाथ में अगर आपको सडनली सूनापन होने लग गया, झंझनाहट होने लग गई। और एस, एस मतलब आ, आ, हमारे, हाँ, एस मतलब स्पीच, अगर आपकी आवाज़ लड़खड़ाने लग गई है।
जी।
और टी मतलब टाइम, टाइम मतलब अब हमको अगर ये सारे में से कोई भी एक लक्षण हुआ है तो फिर हम लोगों को टाइम रहते इसके इलाज के लिए कहीं पे जाना चाहिए।
हम्म
तो बी फास्ट से हम अपने लक्षणों को पहचान सकते हैं और टाइम रहते हमको इसका इलाज कराने के लिए अस्पताल में जाना चाहिए।
बिल्कुल, तो एक वर्णन डॉक्टर ने बी फास्ट के माध्यम से किया है, ब्रेन स्ट्रोक में किस प्रकार से समस्याएं आती हैं और किस प्रकार से इसे पहचाना जाए। डॉक्टर पंकज, आपसे एक और बात समझना चाहेंगे, ब्रेन स्ट्रोक होने पर क्या किया जाना चाहिए? क्या हमें घर पर इसका कोई इमरजेंसी ट्रीटमेंट शुरू कर देना चाहिए?
हाँ, नहीं, सो ये एक बहुत आ, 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 सही सवाल है जिसमें कुछ लोग जैसे हार्ट अटैक आते हैं तो फिर सोचते हैं कि नहीं, हमने खून पतला करने की दवाई तुरंत एंटीप्लेटलेट्स कुछ ले ली और फिर हमको डॉक्टर्स के पास जाना चाहिए। ब्रेन स्ट्रोक में ऐसा नहीं होता है। ब्रेन स्ट्रोक में खून की नस बंद करने बंद होने की वजह से अगर आपका स्ट्रोक हुआ है तो फिर तो ये चल जाएगा, ये ट्रीटमेंट ठीक है स्टार्ट करने के लिए। लेकिन अगर आपका ब्रेन स्ट्रोक दिमाग की नस फटने की वजह से हुआ है, जिसमें दिमाग में ऑलरेडी ब्लीडिंग हो गई है, तो फिर अगर आप कोई दवाई ले लेते हैं, कई लोग जो गलती करते हैं कि खून पतला करने की दवाई ले लेते हैं, वो लेंगे तो नुकसान रहेगा। तो घर पे अगर आपको ब्रेन स्ट्रोक के बी फास्ट इस एक्रोनिम के कोई भी लक्षण दिखे हैं तो फिर आप अपना ट्रीटमेंट खुद से मत शुरू करें, आप नज़दीकी अस्पताल में पहुँचें।
आ, बिल्कुल, तो डॉक्टर जिस प्रकार बता रहे हैं कि अगर ब्रेन फटने से ब्रेन स्ट्रोक हुआ है तो कोई भी दवाई आप खुद से ना लें, जल्द से जल्द नज़दीकी अस्पताल पहुंचे, डॉक्टर से संपर्क करें, उसके बाद ही दवाई लें। डॉक्टर पंकज, एक और बात, ब्रेन स्ट्रोक होने के कारण क्या होते हैं, क्यों होता है आखिर ये?
हाँ, तो ब्रेन, अब ये हमने समझ लिया कि नहीं, ब्रेन स्ट्रोक जो है ये हमारी ब्लड वेसल्स की प्रॉब्लम है, हमारे दिमाग की रक्त वाहिकाओं की प्रॉब्लम है। तो अब जो भी बीमारी इन रक्त वाहिकाओं को नुकसान कर सकती है उन सब से हमको ब्रेन स्ट्रोक होता है। तो उनमें से जो इस्केमिक स्ट्रोक होते हैं जो कि खून की नस बंद होने से होता है, इसके कारण यूजुअली डायबिटीज़ है, ब्लड प्रेशर है, आपको अगर आपका कोलेस्ट्रॉल सही कंट्रोल नहीं है तो, या फिर आप आप काफ़ी मोटे हैं और आपको नींद में खराटे की समस्या है तो ये भी एक रिस्क फैक्टर्स है।
जी।
तो ये सारे रिस्क फैक्टर्स कॉमनली हम देखते हैं, लेकिन इसके अलावा और भी रिस्क फैक्टर्स हैं जो यूजुअली यंग लोगों में होते हैं, जैसे कोई जेनेटिक कारण की वजह से आपके खून की आ, खून का गाढ़ापन बढ़ गया है और खून की नसें बंद हो सकती हैं।
जी। हम्म।
जो दूसरा स्ट्रोक का कारण जिसमें हम खून की नस फट जाने की वजह से जो ब्रेन हैमरेज की होता है, उसके कारण यूजुअली होते हैं अगेन डायबिटीज़, ब्लड प्रेशर। लेकिन ब्लड प्रेशर का कंट्रोल बहुत ज़रूरी है। अगर लॉन्ग स्टैंडिंग आपको बहुत दिन तक अगर आपका ब्लड प्रेशर पुअरली कंट्रोल रहता है तो ब्रेन हैमरेज के रिस्क बढ़ जाते हैं। इसके अलावा ब्लड वेसल्स जो दिमाग की रक्तवाहिकाएँ हैं, इनकी कुछ एबनॉर्मेलिटीज़ जैसे कोई मालफॉर्मेशन है या वो आ, उसमें कुछ छल्ले बन गए हैं हमारे खून की नस में, वो कमज़ोर हो गए हैं, तो भी उनके फटने की वजह से ब्रेन हैमरेज हो सकता है।
हम्म।
तो इस तरीके से बहुत सारे कारण हैं हमारे ब्रेन स्ट्रोक होने के, लेकिन इनमें से सबसे कॉमन है डायबिटीज़, ब्लड प्रेशर, कोलेस्ट्रॉल की प्रॉब्लम, मोटापा और नींद में खराटों की समस्या।
आ, बिल्कुल, तो आपने समझा किस प्रकार से डॉक्टर बता रहे हैं क्या कारण होते हैं ब्रेन स्ट्रोक होने के। अब एक बात और डॉक्टर से समझते हैं कि ब्रेन स्ट्रोक का इलाज क्या होता है। अगर बात की जाए इलाज की, क्योंकि निश्चित तौर पर जिस प्रकार से आपने बताया था कि खुद से कोई दवा नहीं ले सकते, तो इलाज की अगर बात करें तो कैसे ऐसे इलाज होंगे, क्या होगा इलाज इसका?
जी, सो अगर आपकी खून की नस बंद होने वाला स्ट्रोक, जिसको हम इस्केमिक स्ट्रोक बोलते हैं, अगर आप इस इस्केमिक स्ट्रोक के साथ अस्पताल में साढ़े चार या मैक्सिमम छः घंटे तक पहुंचते हैं, एक अस्पताल जहां पे स्ट्रोक का ट्रीटमेंट हो सकता है, वैसे अस्पताल में अगर आप साढ़े चार या छः घंटे के अंदर पहुंचते हैं तो उसका कंप्लीट रिवर्सिबल ट्रीटमेंट हो सकता है, जिसमें कुछ दवाई देने से, स्पेशली खून पतला करने की दवाई, इसको देने से ये क्लॉट जो कि हमारे खून की नस को बंद किया है ये खुल जाता है और ये वेरी मच पॉसिबल है कि आपको के सारे लक्षण ज़ीरो हो जाएं, सब ठीक हो जाएं कम्प्लीटली। लेकिन अगर आप छः घंटे के बाद पहुंचते हैं तो फिर ये ट्रीटमेंट मुश्किल है, ये ट्रीटमेंट नहीं दिया जा सकता है। और फिर आपका जो ट्रीटमेंट होता है वो प्राइमरली प्रिवेंशन होता है कि फ्यूचर में स्ट्रोक ना हो, और इस स्ट्रोक से चलते जो भी आपकी कमज़ोरी हुई है इसके लिए फिजियोथेरेपी होता है। जो दूसरे तरीके का स्ट्रोक है जिसमें दिमाग की नस फटने की वजह से हुआ है, ये ज़्यादातर ब्लड प्रेशर की वजह से होता है। तो जब आप अस्पताल में पेशेंट एडमिट होता है तो उसको ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करने के लिए दवाई दी जाती हैं और बार बार ये देखा जाता है कि ये ब्लड प्रेशर, ये खून ज़्यादा तो नहीं हुआ है, और अगर ज़रूरत पड़ी तो कुछ ऑपरेशन करके खून को जगह बन, खून को फैलने के लिए जगह बनाई जाती है जिससे कि दिमाग में ज़्यादा प्रॉब्लम्स ना हो। तो इस तरीके से दो अलग अलग टाइप के स्ट्रोक, दोनों का काफ़ी अलग अलग ट्रीटमेंट है और आ, किसी भी अच्छे अस्पताल में आ, इसका ट्रीटमेंट संभव है।
हम्म। बिल्कुल, तो डॉक्टर जिस प्रकार से बता रहे हैं कि अच्छे अस्पताल में इसका ट्रीटमेंट संभव है और यदि ब्रेन स्ट्रोक किसी को होता है छः घंटे के अंदर ही अस्पताल में जाएं और संपर्क करें। दर्शकों, आपको एक और बात याद दिला दें कि अगर आपके भी कोई सवाल हैं ब्रेन स्ट्रोक को लेकर तो आप डॉक्टर पंकज से सीधे संपर्क कर सकते हैं। हमारे नंबर टीवी स्क्रीन पर लगातार फ्लैश हो रहे हैं, आप इन नंबर पर कॉल कर सकते हैं, संपर्क कर सकते हैं डॉक्टर पंकज से। तो आइए अब डॉक्टर पंकज की ओर आगे बढ़ते हैं। डॉक्टर, जिस प्रकार से आपने बताया था कि इलाज के लिए अगर ब्रेन स्ट्रोक हुआ है तो छः घंटे से पहले अस्पताल में संपर्क करें, तो आपसे एक बात समझना चाहेंगे, स्ट्रोक का इलाज क्या छोटे या किसी नज़दीकी अस्पताल में संभव हो सकेगा?
जी आ, बिल्कुल। सो आ, मैं एक चीज़ जो ऐड करना चाहूँगा कि हमारे पास साढ़े चार से छः घंटे का समय है, लेकिन हर क्षण इसमें बहुत इम्पॉर्टेंट है। आप जैसे एक घंटे में आपके जो भी ट्रीटमेंट साढ़े छः घंटे के अंदर मिलेगा उससे रिकवरी होने के चांसेस भी कम होते जा रहे हैं। तो ये ट्रीटमेंट जो अवेलेबल होगा ये छः घंटे के अंदर होगा, लेकिन आ, समय बिल्कुल ना गवाएं। अगर आप एक घंटे में पहुंच गए तो रिकवरी के चांसेस और ज़्यादा हैं, दो घंटे में पहुंच गए तो थोड़े कम हैं, और तीन घंटे में पहुंचे तो थोड़े कम है। इस तरीके से ये संभावना कम होती चली जाती है। तो छः घंटे में आ, हमारे पास हैं, लेकिन अगर आप एक घंटे में अस्पताल पहुंच सकते हैं तो एक घंटे के अंदर पहुंच जाइए। तो आ, ये हो गया आ, पिछले सवाल, पिछले क्वेश्चन का पूरा आंसर। अब छोटा अस्पताल, तो छोटे अस्पताल में अगर सीटी स्कैन की सुविधा उपलब्ध है तो फिर हम ये इलाज कर सकते हैं। जिस अस्पताल में सीटी स्कैन नहीं हो सकता वहाँ पे कोई भी स्ट्रोक सस्पेक्टेड आदमी को नहीं जाना चाहिए। आपके स्क्रीन पे दो तरीके के स्ट्रोक दिख रहे हैं। एक तरफ है जहाँ पे ब्रेन के अंदर एक काली डेंसिटी आई है जिस जो कि खून की नस बंद होने की वजह से हुआ है, और दूसरी तरफ जो सीटी स्कैन एक आपकी तरफ जो अभी स्क्रीन पे आने वाला है, जिसमें सफ़ेद कलर की पिक्चर आया हुआ है दिमाग के अंदर, वो खून की नस फटने की वजह से या ब्रेन हेमरेज हुआ है। तो दोनों को सीटी स्कैन से ही पहचाना जा सकता है ईजिली, ये वाले जो अभी स्क्रीन पे चल रहा है। और कोई भी अस्पताल जो इतना सीटी स्कैन करके ये देख लेगा तो वो उसका इलाज कर सकता है। तो सीटी स्कैन सुविधा उपलब्ध हो वैसे अस्पताल में स्ट्रोक के साथ पहुंचे।
बिल्कुल, तो सीटी स्कैन की सुविधा निश्चित तौर पर अस्पताल में उपलब्ध होनी चाहिए। फिर अस्पताल चाहे छोटा हो या बड़ा, वहां पर ब्रेन स्ट्रोक का जो भी उपचार है वो संभव हो सकेगा। डॉक्टर, एक और बात, जिस प्रकार से आपने बताया था कि जितनी जल्दी अस्पताल जाएंगे, डॉक्टर से संपर्क करेंगे, उतनी जल्दी इसकी रिकवरी होगी।
बिल्कुल।
लेकिन मोटे तौर पर यदि समझा जाए इस बात को, रिकवरी कितने दिन में हो सकेगी, तो कितने दिन में लगभग देखा जाएगा कि ब्रेन स्ट्रोक की रिकवरी होगी?
जी, सो जो आमतिया वाला स्ट्रोक है, जो 80% लोगों में ये इस्केमिक स्ट्रोक होता है खून की नस बंद होने से, इसमें ऐसा देखा गया है कि साढ़े चार घंटे या छः घंटे के अंदर जो हम ये आईवी थ्रोम्बोलिसिस करते हैं, खून को पतला करके डिसॉल्व करने की कोशिश, इसमें 50 टू 60% लोग पूरा रिकवर हो जाते हैं और बाद में उनको सिर्फ प्रिवेंटिव ट्रीटमेंट लेना पड़ता है। लेकिन अगर आप इसके बाद पहुँचे हैं, साढ़े चार से छः घंटे के बाद पहुँचे हैं आप, तो फिर आ, ये ट्रीटमेंट नहीं ऑफर होगा और आपको प्रिवेंटिव ट्रीटमेंट मिलेगा। तो ऐसा देखा गया है कि आपकी रिकवरी प्रिवेंटिव ट्रीटमेंट के साथ दो साल तक होती रहती है। तो आपको प्रिवेंटिव थेरेपी में आपको आ, कुछ खून पतला करने की गोलियां चालू होंगी और साथ में आपको फिजियोथेरेपी करना पड़ेगा। मैक्सिमम रिकवरी जो होती है शुरू के छः महीनों में होती है और रिकवरी अदरवाइज़ थोड़ी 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 दो साल तक होती रहती है। उसके बाद अगर आपकी कमज़ोरी रह जाती है तो हो सकता है वो कमज़ोरी रिकवर आगे भी ना हो।
बिल्कुल, तो समझा कि दो साल तो लग ही जाते हैं इस बीमारी की रिकवरी होने में। अब अगर डॉक्टर पंकज बात की जाए ब्रेन स्ट्रोक के रोकथाम के लिए तो क्या किया जाए?
जी, सो इससे जो हमारे रिस्क फैक्टर्स हैं, डायबिटीज़, ब्लड प्रेशर, अगर हमारे पास कुछ गलत आदतें हैं जैसे स्मोकिंग, अल्कोहल, इन इन सबको कंट्रोल करना है। तो डायबिटीज़, ब्लड प्रेशर को कंट्रोल कीजिए, कोलेस्ट्रॉल को कंट्रोल कीजिए, अगर आप मोटे हैं तो वज़न कम कीजिए, और अगर आप को खराटे की समस्या है तो डॉक्टर से मिलिए, उसके लिए क्या किया जा सकता है वो देखेंगे। और साथ में अगर आपको व्यसन हैं, आपको स्मोकिंग की प्रॉब्लम है, ये सब बंद करना पड़ेगा। इससे आप बहुत अच्छी तरीके से अपने स्ट्रोक के रिस्क को कम कर सकते हैं।
बिल्कुल, तो जो भी गलत आदतें हैं सबसे पहले तो उससे हमें निजात पाना होगा, तभी ये जो बीमारी है इससे हम निजात पा सकेंगे। डॉक्टर ने जिस प्रकार से हमें समझाया। डॉक्टर, आपको बताना चाहेंगे, अशोक हैं एक कॉलर, वो हमारे साथ जुड़ गए हैं ग्वालियर से। अशोक, आपके जो भी सवाल हैं आप डॉक्टर से संपर्क कर सकते हैं।
जी सर।
बोलिए अशोक।
मेरे बेटे का एक्सीडेंट हुआ था 2013 में,
जी।
तो उसके सर में चोट लगी थी।
जी।
उसके कारण वो आज भी ना उठ पा रहा न बैठ पाता, अपना काम खुद नहीं कर पाता है सर।
जी।
और उसका एम्स का ट्रीटमेंट चल रहा है सर।
जी अशोक, तो आ, ब्रेन बहुत ही इम्पॉर्टेंट ऑर्गन है। अगर आपके बच्चे को सर में चोट लगी थी तो और अभी तक नहीं हो पाया है रिकवर, तो मतलब उसके बहुत सिग्निफिकेंट हिस्सा दिमाग का डैमेज हुआ। और इसका अगर समय चलते इलाज नहीं हो पाता है, कभी-कभी ऐसा भी होता है कि बहुत ज़्यादा चोट शुरू में ही लग गई जिससे कि आप जिस जिसके लिए बहुत ज़्यादा ट्रीटमेंट अवेलेबल नहीं है, तो अगर अभी तक रिकवरी नहीं हुई है तो फिर हम पूरी रिकवरी नहीं सोच सकते, लेकिन फिज़ियोथेरेपी और इन्हीं फिज़ियोथेरेपी और कुछ दवाइयों से, जैसे जिससे हाथ पैर थोड़े लचीले हो जाएं, इन्हीं दवाइयों से और फिज़ियोथेरेपी से ही हमको काम चलाना पड़ेगा।
तो अशोक को शायद उनके सवाल का जवाब मिल गया होगा। डॉक्टर ने जिस प्रकार से बताया कि फिजियोथेरेपी से ही उन्हें आगे काम चलाना होगा। डॉक्टर पंकज की ओर रुख करेंगे। डॉक्टर, आपसे एक बात समझना चाहेंगे कि एक बार स्ट्रोक का ट्रीटमेंट हो जाने पर हमें किन बातों का आगे ध्यान रखना चाहिए?
स्ट्रोक का ट्रीटमेंट आपने शुरू कर दिया है, अब आपको चाहिए कि आप रेगुलर अपने डॉक्टर से मिलते रहें। कई बार हमको दवाइयाँ चेंज करनी पड़ती हैं डिपेंडिंग अपॉन कि आपकी अभी एज क्या है, आपको दवाइयों से क्या साइड इफ़ेक्ट्स हो रहे हैं और आपकी डायबिटीज़ और ब्लड प्रेशर का कंट्रोल कैसा है।
जी।
ये सारी चीज़ों को देखते हुए हम लोगों तो स्ट्रोक के रोगी को रेगुलर डॉक्टर से मिलते रहने चाहिए। इसके अलावा अगर आपके हाथ पैरों में टाइट टाइट हो गए हैं लकवे की वजह से, तो उसकी फिजियोथेरेपी और उसकी लचीला करने के लिए दवाइयाँ। स्ट्रोक का फॉलोअप में यही ट्रीटमेंट है, इसको रेगुलर करते रहें, दवाइयाँ कभी ना बंद करें।
बिल्कुल। आकांक्षा हमारे साथ डॉक्टर रायपुर से जुड़ गई हैं। आकांक्षा, अगर आप सुन पा रही हो तो आप डॉक्टर से संपर्क कर सकती हैं, आपके जो भी सवाल हैं आप पूछ सकती हैं।
हेलो सर नमस्ते। मैम आपको भी नमस्ते।
बताइए।
सर हमें ये हमें हमारे दो सवाल हैं सर। पहला हमें ये पूछना है कि सर अगर किसी को झुनझुनी हो और वो विटामिन बी कॉम्प्लेक्स की दवाई खाते हैं तो सर ये दवाई कितने दिन तक और एक दिन में क्या दो बार खा सकते हैं ताकि उनको झुनझुनी में आराम मिले? और सर दूसरा सवाल ये है कि सर एक मिथाइल कोबालामिन नाम का दवाई होती है और एक मी कोबालामिन नाम की दवाई होती है सर, एम ई सी, मी कोबालामिन और मिथाइल कोबालामिन, तो सर ये दोनों एक ही है या अलग अलग है सर? नर्व्स के लिए जो देते हैं, और सर इसमें कौन सी ज़्यादा इफेक्टिव है अगर अलग है तो?
आ, ये जो आ, आप, आपका पहला सवाल कि आ, नसों में झुंझुनापन के लिए आपको ये दवाई शुरू की गई है, तो अगर आ, आ, ये दवाई यूजुअली एक ट्राई किया जाता है, अगर इससे झुंझुनापन कम हो गया तो, अगर इससे झुंझुनापन नहीं किया कम हो रहा है तो हमको आपको जांच करनी पड़ेगी कि आपको हाथों में जो ये टिंगलिंग सेंसेशंस बनी हुई हैं इसका बी ट्वेल्व के अलावा भी कोई इलाज है क्या? एक्चुअली बी ट्वेल्व की डेफिशिएंसी से किसी किसी को ऐसा होता है, लेकिन उसके और भी कई सारे कारण हैं। तो वो B twelve deficiency, B twelve जो मिथाइल कोबालामिन या मीकोबालामिन आप ले रही हैं, इसकी, इसके इंटेक से कम नहीं होगा। दूसरा आपने बोला ये दोनों दवाइयाँ एक ही हैं, दोनों में विटामिन बी ट्वेल्व है, दोनों का दोनों एक ही बराबर है, आप दोनों में से कोई एक दवाई रेगुलरली ले सकती हैं।
बिल्कुल, आकांक्षा को शायद उनके सवाल का जवाब मिल गया हो। डॉक्टर हमारे साथ एक और कॉलर जुड़ गए हैं, शिव शंकर नाम है उनका, जगदलपुर से हमारे साथ जुड़े हैं। शिव शंकर, आपके जो भी सवाल हैं, जो समस्या है, डॉक्टर से आप संपर्क कर सकते हैं।
हाँ नमस्ते सर आपको और मैडम आपको भी।
बताइए।
जी मैं सर मेरा ना सर दर्द काफ़ी मैं, मैं कॉलेज में था 2008 से ही तो मेरा सर दर्द हमेशा रहता है मैडम सर और ऐसा पिन चुभा जैसा लगता है सर और मीन्स सर दर्द एक फ्रंट में होता है तो फिर थोड़ी देर बाद बैक में होता है ऐसा राउंड मारते रहता है सर दर्द होता है।
हाँ, तो आपको सर दर्द के लिए चाहिए कि एक बार अपने न्यूरोलॉजिस्ट या कोई फिजिशियन से मिलें, क्योंकि सर दर्द के कारण आपकी उम्र में बहुत सारे हो सकते हैं। ज़्यादातर ये प्राइमरी हेडेक्स होते हैं जो कि माइग्रेन, टेंशन टाइप हेडेक, इन इनमें से कोई होते हैं, जिसके लिए आपको एक बार एग्जामिन करना पड़ेगा कि कोई ख़राब या कोई घबराने वाली तो बात नहीं है, और अगर वो सब नहीं है, आपका स्कैन सही है, तो फिर आपको कुछ दवाइयों से अच्छा इलाज हो सकता है। आपको आ, कुछ दवाइयाँ शुरू करनी पड़ेंगी।
बिल्कुल, तो शिवशंकर आपको कुछ दवाइयाँ शुरू करनी पड़ेंगी। आप निश्चित तौर पर जाएं और डॉक्टर से संपर्क करें, जो भी समस्या है उसका समाधान आपको डॉक्टर बता पाएंगे। डॉक्टर आपकी ओर रुख करेंगे, आगे जो भी सवाल हैं वो पूछेंगे। तो एक सवाल ये है कि अक्सर देखा जाता है कि ब्रेन स्ट्रोक, जैसा कि आपने बताया कि डायबिटीज़ के पेशेंट्स जिनको कोलेस्ट्रॉल बढ़ जाता है उनको होता है, लेकिन आमतौर पर आजकल देखा जा रहा है कि युवाओं को ये बीमारी ज़्यादा हो रही है, उसके कोई विशेष कारण?
हाँ, क्योंकि अब युवाओं को भी बहुत अर्ली स्टेजेस में डायबिटीज़, ब्लड प्रेशर, ये सारी बीमारियां होने लग गई हैं। आ, हमें चाहिए कि इनका आ, हमारी हेल्दी लाइफस्टाइल मेंटेन रखें, लेकिन अब आ, अब हम लोग युवाएं भी, युवा लोग भी अपने घर से रेस्ट्रिक्ट होने लग गए हैं, उनके काम बढ़ गए हैं, तो अपने शरीर पे ध्यान नहीं दे पाते हैं।
जी
तो फिर इन सारी चीज़ों का ध्यान दें, एक रेगुलर हेल्दी लाइफस्टाइल रखें युवा। दूसरी बात, अगर आपको जेनेटिक टेंडेंसी है, अगर आपके फैमिली में स्ट्रोक, डायबिटीज़, ब्लड प्रेशर है, तो फिर युवा में भी डायबिटीज़, ब्लड प्रेशर होने की संभावना जल्दी, स्ट्रोक होने की संभावना भी जल्दी हो जाती है। तो इस तरीके से हमको चाहिए कि अगर फैमिली हिस्ट्री है और अगर आपकी आदतें कुछ आप सुधार सकते हैं तो इस तरीके से हम युवाओं का स्ट्रोक के रिस्क को कम कर सकते हैं।
बिल्कुल, सबसे बड़ी बात यह है कि खान-पान में और जो आपका लाइफस्टाइल है उसमें निश्चित तौर पर परिवर्तन लाना होगा। युवाओं को भी उसी से ब्रेन स्ट्रोक जैसी बीमारी से वो निजात पा सकते हैं और चाहें कि अगर ना हो ये बीमारी तो खान-पान में विशेष तौर से ध्यान रखें।
बिल्कुल।
डॉक्टर हमारे साथ होशंगाबाद से कॉलर हैं वर्षा, वो जुड़ गई हैं, उनकी भी समस्या है। वर्षा, आपके जो भी सवाल हैं आप डॉक्टर से संपर्क कर सकती हैं।
जी बताइए वर्षा,
वर्षा।
Hello sir, good afternoon sir.
बताइए। Good afternoon.
Sir मेरी मम्मी को ना उन्नीस दो हज़ार उन्नीस में ब्रेन में स्ट्रोक हुआ था।
जी।
छोटा सा स्ट्रोक था, तो उसके कारण उनके लेफ्ट साइड में ना मतलब काम करना बंद कर दिया था हाथ और पैर में।
जी।
फिर उनकी जो डॉक्टर सफदरजंग हॉस्पिटल है दिल्ली में, वहाँ पे उनका इलाज करवाया, तो उन्होंने दवाइयाँ लिखी हैं, तीन दवाइयाँ दी हैं। उनका नाम है, एक का इकोस्प्रिन है, एक लिपवास है और कौन सी एक हाँ, कवरसिल करके एक दवाई है।
ठीक है मैडम, तो आपके आ, हाँ अभी आपका सवाल क्या है?
मेरा सवाल ये है कि सर उनको आराम तो मिल गया उनको, मगर फिर भी वो ना धीरे धीरे बोलती ही रहती है, नॉन स्टॉप बोलती ही रहती है, बोलती ही रहती है।
हम्म, हम्म, कि, किस तरफ की कमज़ोरी है आपने बताया? बाईं तरफ की।
हाँ, बाएं तरफ की, वो ठीक हो गया है।
देखिए ये जो स्ट्रोक हुआ है उसका स्ट्रोक के साथ, ये स्ट्रोक के साथ नहीं है, तो मेरे ख्याल से स्ट्रोक की वजह से जो इनके मानसिक संतुलन में चेंजेस हुए होंगे, इसकी वजह से ये बोलने की समस्या होगी। खान पान, सोडियम पोटेशियम की कमी, ये सारी चीज़ों को हमको इन्वेस्टिगेट करना पड़ेगा कि कोई ऐसी चीज़ तो नहीं जिसकी वजह से इनका ऊपर नीचे बोलना हो रहा है, ज़्यादा बोलना, और ये आपके स्ट्रोक की वजह से नहीं है। तो आप डॉक्टर से मिलिए, आपके कुछ ब्लड टेस्ट करने पड़ेंगे आपकी माता जी के। अगर वो सब सही हैं तो कुछ दवाइयों से जो उनका बोलने की, ज़्यादा बोलने की प्रॉब्लम है उसको मैनेज किया जा सकता है। ये स्ट्रोक की वजह से नहीं है।
बिल्कुल, तो ये स्ट्रोक की वजह से इस प्रकार से मानसिक संतुलन नहीं है तो डॉक्टर से संपर्क वर्षा आपको करना चाहिए। जो भी समस्या है डॉक्टर उसको पूरी तरह से बता पाएंगे। डॉक्टर पंकज, एक बात समझना चाहेंगे, क्योंकि अब कोरोना महामारी का दौर है, तो क्या कोरोना वायरस के इन्फेक्शन से भी ये ब्रेन स्ट्रोक हो सकता है?
जी, ये बहुत इम्पॉर्टेंट सवाल है। यंग लोगों में आजकल बहुत सारे स्ट्रोक के केसेस जो हैं वो कोरोना वायरस की वजह से हो रहे हैं। ऐसा पाया गया है कि कोरोना वायरस की वजह से हमारा खून जो है थोड़ा मोटा हो जाता है या गाढ़ा हो जाता है, और साथ में कोरोना वायरस जो है हमारी ब्लड वेसल्स जो रक्त वाहिकाएँ हैं उसको भी नुकसान करता है। इन दोनों केसेस से, इन दोनों तरीकों से हमारे आ, आ, को हमारी जो भी एज है स्ट्रोक होने के रिस्क बढ़ जाते हैं। तो इनफैक्ट ऐसा पाया गया है कि कई बार जो पेशेंट्स हमारे पास स्ट्रोक लेके आते हैं और बाद में हम उनका कोरोना वायरस डायग्नोस करते हैं कि इनको ये कोरोना वायरस की वजह से हुआ है। तो कोरोना वायरस की वजह से स्ट्रोक होने की संभावना बहुत है।
बहुत सारे लोगों को जो कोरोना वायरस से ग्रसित हो चुके हैं उनको लंबे समय तक खून पतला करने की दवाई लेनी पड़ती है, स्पेशली अगर आप कोरोना वायरस से सीवियरली ग्रसित थे, जिससे कि आपके खून को पतला रखा जा सके और स्ट्रोक और ब्रेन अटैक्स या फिर हार्ट अटैक्स के रिस्क को कम किया जा सके।
बिल्कुल, तो शायद दर्शक समझे होंगे कि कोरोना वायरस के इन्फेक्शन से निश्चित तौर पर ब्रेन स्ट्रोक हो सकता है, तो इस बात का विशेष तौर पर ध्यान रखें, खान पान में बदलाव करें ताकि आपके ब्लड आपका गाढ़ा ना हो और ब्रेन स्ट्रोक की समस्या आपको ना हो। डॉक्टर हमारे साथ सीधी से एक कॉलर हैं आशीष, वो जुड़ गए हैं। आपके जो भी सवाल हैं आप डॉक्टर से पूछ सकते हैं। आशीष।
हेलो।
हाँ जी, बताइए सर।
नमस्ते सर।
नमस्ते।
सर मुझे एक प्रॉब्लम है ब्रेन से संबंधित, मतलब चक्कर टाइप के आते हैं।
हम्म
तो उसकी दवाइयाँ वगैरह चल रही हैं, तो उसका कोई इलाज नहीं है मतलब परमानेंट दवाइयों के अलावा?
हम्म। देखिए, चक्कर के आ, बहुत सारे कारण होते हैं और सबसे पहले आपके चक्कर को समझना पड़ेगा। आप जब डॉक्टर से मिलते हैं तो आपको कई सवाल पूछेंगे कि आपका चक्कर एग्जैक्टली क्या है। चक्कर एक बहुत भ्रांति वाला, कंफ्यूज करने वाला सिम्टम है। बहुत सारे लोग अलग अलग चीज़ों को चक्कर लेबल कर देते हैं। तो आपको जब आप मिलें तो चक्कर के बारे में डिटेल में बताएं कि आपको एग्जैक्टली क्या होता है, आप उसको खुद से चक्कर ना बोल ना बोलें। दूसरी बात, चक्कर के कारण कई बार हमारा बैलेंस बनाने वाला सिस्टम होता है, कई बार हमारी खून की नसें जो दिमाग की होती हैं वो होती हैं। इन दोनों को इन्वेस्टिगेट करना पड़ता है। कई बार लोगों को इसके साथ सुनने की प्रॉब्लम होती है, हमारे कान की प्रॉब्लम की वजह से हमें चक्कर हो सकते हैं। तो इन दोनों तीनों डिफरेंशियल्स के साथ हमको आपको इन्वेस्टिगेट और देखना पड़ेगा। और अगर ये सारी चीज़ें सही हैं तो कुछ दवाइयों से या कुछ मैनुअल से, कुछ एक्सरसाइजेज से आपके चक्कर को कंट्रोल किया जा सकता है।
बिल्कुल, तो दवाइयों, मैनुअल और एक्सरसाइजेस से चक्कर को कंट्रोल किया जा सकता है। आशीष, यदि आपकी अभी भी आ, समस्या है तो आप डॉक्टर से निश्चित तौर पर संपर्क कर सकते हैं। डॉक्टर पंकज, क्योंकि अभी देखा कि इतने सारे लोगों ने इस बीमारी को लेकर समस्याएं गिनाई हैं, उसमें युवा भी बहुत से शामिल थे, तो अंत में ऐसा क्या संदेश है जो आप लोगों को देना चाहेंगे इस बीमारी से संबंधित?
जी, तो आ, सबसे इम्पॉर्टेंट ये रहेगा कि हम अपने को एक हेल्दी लाइफस्टाइल से बढ़ने दें। आप टाइम से उठें, अपने को अपने शरीर पे कम से कम दिन में एक घंटे का समय दें जिसमें आप रेगुलर वॉक करें, अपने आप को जिम में या you know open space में जाएं और रेगुलर वॉक्स करें, अपने आप को एक्सर्ट करें मिनिमम थर्टी मिनट्स और आ, उसके बाद लेस इंटेंस एक्सरसाइज करके आप कम से कम एक घंटा दिन में अपने आप को दें। दूसरी बात, अपना वज़न कंट्रोल रखें, अपने डाइट को कंट्रोल रखें, बहुत ज़्यादा तेल वाली चीज़ें को अवॉइड करें। और अगर आपको ये सब करते हुए भी अगर आपका डायबिटीज़ और ब्लड प्रेशर हो गया है तो अपने डायबिटीज़ और ब्लड प्रेशर को अच्छा कंट्रोल करें। कोई भी सिम्टम्स आपको मैंने जो एक्रोनिम बताया बी फास्ट का, इनमें से कुछ भी डेवलप होता है तो नज़दीकी अस्पताल में जल्दी से जल्दी संपर्क करें और हो सकता है कि इसका कंप्लीट रिवर्सिबल इलाज हो। यही संदेश आई थिंक अगर आज के प्रोग्राम से सब लोगों को मिल जाता है तो बहुत फ़ायदा होगा।
बिल्कुल, तो जो मुख्य रूप से संदेश डॉक्टर देना चाहते हैं वो ये कि वजन को अपने कंट्रोल रखें, एक्सरसाइज नियमित रूप से करें और खान-पान का विशेष तौर पर ध्यान रखें, इससे भी बहुत असर पड़ता है सेहत में। तो डॉक्टर ने जिस प्रकार से हमें बताया कि ब्रेन स्ट्रोक के क्या कारण होते हैं, क्या समस्या और क्या समाधान इसके हो सकते हैं। तो डॉक्टर बहुत धन्यवाद आपका सभी समाधान बताने के लिए।
Thank you, thank you Prerna.
तो इसी के साथ हमारी खास पेशकश में फिलहाल इतना ही। कल फिर हाजिर होंगे एक नई स्वास्थ्य संबंधी समस्या को लेकर, साथ ही बताएंगे आपको उसके उपाय। दीजिए इजाजत।